नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका crazy crypto MINTOO में। आप देख रहे होंगे new detail on four trillion SHIB moved by Binance SHIB Shiba Inu staking performed. तो Shiba Inu को एक तरह से binance ने कितना चार ट्रिलियन को जो है स्टेकिंग पे लगा दिया है। तो देखिए बड़ा बड़ा प्लेटफॉर्म है और वो इतना कर सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन जो बड़ी बात है वो मैं अब आपको बताने वाला हूँ। binance ने पहले तो लगभग 12.6 ट्रिलियन को अनस्टेक किया, यानी कि पहले ये अनस्टेक हुआ है कितना 12.6 ट्रिलियन, उसमें से 4 ट्रिलियन को दोबारा से स्टेकिंग पे लगा दिया है। अब यहाँ जो मेन बात है वो ये है कि जो बचा कितना, लगभग 8.6 ट्रिलियन अनस्टेक हो गया। अब भाई देखिए 12 में से 4 दोबारा से स्टेक कर दिया और टोटल वहाँ पर स्टेक कितना था 12.6, तो अब 8.6 ट्रिलियन जो बचा Shiba Inu वो अब ये मान लीजिए अनस्टेक है, यानी कि किसी न किसी वॉलेट में है binance के। तो मेन बात ये है। अब यहाँ देखिए ये कहीं ना कहीं चाहे तो वो सेल कर सकता है, चाहे अपने वॉलेट में रख सकता है, ये डिपेंड करता है binance पर कि binance इस जो बचा हुआ 8.6 ट्रिलियन जो Shiba Inu है उसका वो क्या करेगा, उसको कैसे यूज करना है वो तो देखिए binance ही बता सकता है, और binance इसका आगे जो भी करेगा वो भी पता चलेगा। लेकिन हाँ, बहुत बड़ी मात्रा में जो है अनस्टेक हुआ और उसमें से 4 ट्रिलियन फिर दोबारा से स्टेक कर दिया गया। तो यहाँ बस यही मेन बात है कि भाई देखिए binance अगर उसका कोई सही उपयोग करेगा तो एक अच्छी चीज़ है, वरना तो देखिए ये प्रॉब्लम भी यहाँ क्रिएट हो सकती है। डिपेंड करता है binance पर कि binance इसका करेगा क्या, क्योंकि या तो पूरा का पूरा दोबारा से स्टेक कर देता तो तो ये था कि भाई देखिए सप्लाई में से इतना माल निकल गया और जितने दिन के लिए स्टेकिंग लगाया वो लॉक हो गया। लेकिन अब लगभग 8.6 ट्रिलियन माल वो कहते हैं फ्री है binance के हाथ में, वो जिस दिन चाहे उस दिन सेल कर सकता है, जब तक चाहे अपना उसको रख सकता है, डिपेंड करता है उस पर कि उसको करना क्या है। तो ये थी इसकी मेन न्यूज। अगली न्यूज है साहब नेपाल से, जो कहीं ना कहीं हाँ cryptocurrency के लिए ख़राब है। अब ये भी कह सकते हैं भाई देखिए देश छोटा है, लेकिन चाहे छोटा हो या बड़ा हो, इससे भी और छोटे छोटे देश हैं जो बाकायदा अडॉप्शन कर रहे हैं। लेकिन हाँ, नेपाल ने अपने जो इंटरनेट प्रोवाइड करने वाली जो कंपनियां हैं उनको बहुत क्लियर कट बोल दिया कि आप cryptocurrency से रिलेटेड जो भी ऐप हैं, जो भी वेबसाइट्स वगैरह हैं, उन सबको जो है ब्लैक लिस्ट कीजिए, यानी उनको बंद कीजिए। तो कहीं ना कहीं ये एक ये डिसअपॉइंट करने वाली न्यूज़ है नेपाल की तरफ से।
इससे भी बड़ी डिसपॉइंट न्यूज है वो है कनाडा से। मैंने आपको पहले भी कहा है कनाडा के बारे में कि कनाडा ने जो है देखिए फ्यूचर ट्रेडिंग अपने यहाँ से बंद कर दी है और वो कुल मिला के मुझे भी सही लगता है कि फ्यूचर ट्रेडिंग जो है cryptocurrency में सबसे ज़्यादा नुकसानदायक चीज़ है, सबसे ज़्यादा ख़राब चीज़ मुझे भी लगती है, क्योंकि इसमें एक्सचेंजों की और वेल्स की पूरी मिलीभगत होती है। तो अब यहाँ पर क्या किया है कनाडा ने जो है अपने यहाँ जो है, क्योंकि उनके यहाँ रेगुलेशंस एक तरह से आधे अधूरे बने हुए हैं, तो उन्होंने साफ एक्सचेंजों को बोल दिया कि भाई आप अपने यहाँ से जो भी स्टेबल कॉइन है उनको डीलिस्ट कीजिए, उनको हटाइए। तो क्रिप्टो डॉट कॉम ने वहाँ पर USDT को वहाँ डीलिस्ट कर दिया है और 30 तारीख से वहाँ ये आ, काम ख़त्म हो जाएगा, वहाँ पर वर्किंग नहीं होगा। तो उन्होंने बाकायदा ये नोट भी जारी किया है और साफ क्लियर कर कह दिया है कि आप जो है अपना जो भी है उसको कन्वर्टेड कीजिए किसी दूसरी currency में, यानी USDT यहाँ 31 तारीख से 31 जनवरी से यहाँ वर्किंग नहीं होगा, यहाँ से उसको ख़त्म कर दिया जाएगा। अभी लेकिन एक चीज़ और यहाँ क्लियर कर दूँ, ये केवल और केवल अभी कनाडा में हुआ है और कहीं नहीं, और हर जगह USDT चलेगा। जैसे जैसे भाई अब अपने अपने देश की बात है, कोई और देश अगर कहेगा तो वहाँ उनको करना पड़ेगा, लेकिन कनाडा ने अपने यहाँ क्लियर कह दिया कि भाई USDT यहाँ नहीं चलेगा, उसको यहाँ से हटाइए। तो क्रिप्टो डॉट कॉम ने अपने यहाँ से एक तरह से इसको डीलिस्ट करने के लिए ये फरमान एक तरह से जारी कर दिया है। तो कुल मिला के ये अगर देखा जाए तो USDT के लिए थोड़ा सा गलत हो गया कि भाई आप कहते हैं भाई हम स्टेबल कॉइन्स में भाई USDC हो गया, USDT हो गया या BUSD हो गया, इसी में तो ज़्यादा ट्रेड करते हैं भाई, ख़रीदने के लिए इन्हीं इन्हीं का ज़्यादा यूज किया जाता है। तो कनाडा में एक तरह से USDT वहाँ से ख़त्म हो जाएगा इकतीस तारीख से। अब यहाँ आप मार्केट देखिए साहब, मार्केट में कुल मिला के थोड़ा ठीक ठाक चल रहा है साहब अभी। और आप BTC देख रहे हैं सत्रह हज़ार चार सौ बयालीस और लगभग पावेल की स्पीच के बाद देखिए एक अच्छा खासा सत्रह हज़ार चार सौ पचास तक गया है और अभी थोड़ा सा स्टेबल है, रुका हुआ है। लेकिन यह है कि पावेल की स्पीच के बाद थोड़ा सा मामला पॉजिटिव नज़र आ रहा है। तो कहीं ना कहीं देखिए ये हो सकता है कि आगे जो सीपीआई डाटा आने शायद कुछ ऐसा लग रहा है कि मे भी कम आए, क्योंकि जो सेवन पॉइंट वन था पिछली बार वो शायद हो सकता है कि सेवन आए या सेवन से थोड़ा बहुत और कम आए। उसी वजह से कुछ पावेल की स्पीच जो है इस बार पॉजिटिव थी और पावेल की स्पीच पॉजिटिव थी तो आपको पूरा असर दिखाई दे रहा है मार्केट पर भी। मार्केट जो है पूरी तरीके से भी देख रहे हैं आप, हर एक में ग्रीन है। Shiba Inu भी देखिए थोड़ा सा जो पंद्रहवें नंबर सोलहवें नंबर पे था वो पंद्रहवें नंबर पे आ गया है। तो कुल मिला के एक रैंक Shiba Inu की बढ़ गई है और इसका प्राइस अभी करंट में five time zero nine two five dollar में चल रहा है और अभी थोड़ा सा देखिए नीचे आके फिर से ऊपर चलने लगा है और लगभग वही साढ़े चार परसेंट अभी प्राइस में ऊपर है। तो कुल मिला के ये है कि हाँ थोड़ा सा एक रैंक की सुधार आ गई इसमें, जो सोलहवें नंबर पर था अब सोलहवें नंबर पर टी आर एक्स है, पहले यहाँ पर Shiba Inu था।
तो कुल मिला के Shiba Inu में एक ही अच्छी चीज़ है। बाकी सोलाना देखते हैं, सोलाना जो है अभी देखिए सिक्सटीन डॉलर के ऊपर ही चल रहा है और थोड़ा सा अभी डाउनफॉल में, बाकी अभी ठीक है, रुका हुआ है, ज़्यादा गिरा नहीं है। देखते हैं एप्रोसिम देखिए five point six six dollar पे चल रहा है और लगभग दस परसेंट ग्यारह परसेंट के आसपास ऊपर है, लेकिन थोड़ा सा यहाँ पर साइडवे हो गया है। जो उछाल चल रहा था वो अभी थोड़ा सा इसमें साइडवे हो गया है। अब देखते हैं gala, तो देखिए सब gala में अभी थोड़ा सा अब गिरावट है, क्योंकि ये अच्छा खासा अभी बीच में हाँ, इसने पंप दिया है, बहुत अच्छा दिया है पंप, और अभी थोड़ा सा ये लगभग आप ये मान लीजिए तीन परसेंट के आसपास, पौने तीन परसेंट नीचे है। अभी करंट में price zero point zero four two dollar में चल रहा है। तो कहीं ना कहीं देखिए एक करेक्शन तो लेता ही है, क्योंकि जितना ऊपर गया है ये ऐसे बियर मार्केट में तो करेक्शन तो बनता है, और वही शायद ये करेक्शन कुछ ले रहा है जो अभी थोड़ा सा इसका ग्रीन में चल रहा है। अभी रेड हो गया है, अभी तक तो सारा ग्रीन नहीं चल रहा था। आप देखते हैं Zilliqa में क्या चल रहा है, क्योंकि Zilliqa भी जो है लगभग पचास चौवन परसेंट के आसपास तक ऊपर गया था और अभी zero point zero two four dollar में चल रहा है। और देखिए टू फाइव से नीचे आया है और फिर थोड़ा सा हल्का सा ऊपर को चलना शुरू हो रहा है। लेकिन अभी कुल मिला के जिन जो अभी देखिए पचास साठ सत्तर परसेंट सौ परसेंट तक जो ऊपर गए थे, अब उनमें करेक्शन तो आएगा देखिए, तो वो अब थोड़ा सा नीचे आएंगे, उसके बाद मे भी हो सकता है ऊपर को जाए। लेकिन हो सकता है भाई जो वेल्स थी उन्होंने अपना प्रॉफिट बुक कर लिया है, तो थोड़ा सा वो हो सकता है साइड वे हो जाए या थोड़ा और भी भाई डिपेंड करता है उन पर कि वो कैसा गेम खेलना चाहते हैं। तो <laughs> सारा गेम तो देखिए उन्हीं को खेलना है। तो यहाँ पर देखिए सब मार्केट तो अभी कुल मिलाकर थोड़ा सा ठीक है, लेकिन अगर ये पॉजिटिव सेंटीमेंट कब तक बने रहते हैं, क्योंकि बारह तारीख बहुत नज़दीक है और आप देख ही रहे हैं कि सीपीआई डाटा जो है इस हिसाब से तो लगता है कि शायद पॉजिटिव ही आएंगे, यानी कि कम आएंगे। और सीपीआई डाटा अगर कम आएंगे तो आपको एक ये जो सत्रह हज़ार चार सौ चौबीस पर अभी जो बीटीसी चल रहा है, ये हो सकता है कि आपको अठारह हज़ार तीन सौ, अठारह हज़ार चार सौ तक भी देखने को मिल जाए। डिपेंड करता है कि सीपीआई डाटा आपका नेगेटिव आता है या पॉजिटिव आता है। तो अभी तो मार्केट के हालात देखिए ठीक है, क्योंकि केवल अभी पावेल की स्पीच ही जो है यहाँ पर आई है, अभी सीपीआई डाटा नहीं आया है। तो जब स्पीच से इतना फ़र्क है तो सीपीआई डाटा भी जो है कहीं ना कहीं पॉजिटिव ही होंगे। और यहाँ पर मार्केट कैप में अभी थोड़ा सा सुधार है, लगभग जो है आप ये मान लीजिए अभी आठ सौ सत्तावन डॉलर पे, आप बिलियन डॉलर पर चल रहा है। तो हल्का सा, यानी जो करीब पचास इक्यावन था वो अब छः सात बिलियन और बढ़ गया है केवल स्पीच के बाद। तो छः सात बिलियन केवल स्पीच के बाद बढ़ जाना ये भी एक बड़ी बात है। तो उम्मीद करते हैं कि भाई सीपीआई डाटा कम ही आएगा, कम आएगा तो आपको थोड़ा सा वो कहता है सुकून वाली चीज़ें हो सकती हैं। तो चलिए ये थे कुछ अभी तक के अपडेट, लेकिन कुछ देखिए नेगेटिव और पॉजिटिव न्यूज़ दोनों तरह की होती हैं और दोनों तरीके से अपने आप को तैयार भी रखिए, क्योंकि ये cryptocurrency है, या कुछ भी और कभी भी हो सकता है, इसकी कोई प्रिडिक्शन नहीं कर सकता। तो चलिए फिर मिलते हैं, नमस्कार।